अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले nsp scholarship पर 2021-22 में। यहाँ पर देखिए स्कॉलरशिप अप्लाई करने की डेट यहाँ पर बढ़ सकती है कि नहीं बढ़ सकती है। ये यहाँ पर एक इकतीस दिसंबर अभी डेट चल रही है स्कॉलरशिप अप्लाई करने की, तो ये बढ़ सकती है या फिर नहीं बढ़ सकती। पिछली भी मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें भी इसके ऊपर डिस्कस किया था। और ये क्या करे स्टूडेंट, मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, उसमें स्टूडेंट मुझे बोल रहे हैं कि यहाँ पर सर डेट पक्का एक्सटेंड होंगी या फिर नहीं होंगी, इसके बारे में ज़रा सी इन्फॉर्मेशन हमें बता दीजिए ताकि हम यहाँ पर श्योर हो जाए और उसको अगर अप्लाई कर रहे हैं तो इसको अप्लाई करें, या फिर अगर हमारे पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है या फिर हमारा पेमेंट रिसीव नहीं हुआ है या फिर हमारा जो है वो रिन्यूअल अब तक नहीं हुआ है डॉक्यूमेंट्स की वजह से, इंस्टीट्यूट की वजह से, ये हमारा इंस्टीट्यूट में अब तक एडमिशन नहीं हुआ है उस उसकी वजह से, तो वो उसके लिए रुक सके। अगर रोक रोक रुकेंगे तो वो कैसा है, और अगर अप्लाई कर लेंगे या फिर अप्लाई करना चाहिए अभी कि नहीं, क्या थोड़ा सा वेट करना चाहिए, क्योंकि 31 दिसंबर को ही पता चलेगा, यानी आज के दिन ही यहाँ पर आपको पता चलेगा। तो आज के दिन यहाँ पर अप्लाई करने का, का लास्ट डेट है, तो मैं उसके ऊपर फुल डिटेल्स में यहाँ पर बात करने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के लिए यहाँ पर मैं आ चुका हूँ nsp scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर देखिए हर जो भी स्कीम्स में आप क्लिक करें, जो भी स्कीम में आप एलिजिबल हो, मैंने इससे पहले सभी स्कीम्स के बारे में बता दिया है और सबकी यहाँ पर इकतीस दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, यानी आज अप्लाई करने की लास्ट डेट है आपकी। आज अप्लाई आप अगर यहाँ पर आज अप्लाई आपको फाइनल सबमिट आपको सभी स्कीम्स में या फिर यूजीसी वगैरह स्टेट स्कीम में और सब सभी स्कीम्स में आपको एलिजिबल होंगे तो आपको अप्लाई करके यहाँ पर आज फाइनल सबमिट आपको करना है। फॉर्म वगैरह सब सबमिट करके फॉर्म वगैरह सब यहाँ पर भर के फिर उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करके फिर सब फाइनल सबमिट करना है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि हमारा जो है वो इंस्टीट्यूट अब तक जो इंस्टीट्यूट में एडमिशन ले रहे हैं तो उसका एडमिशन प्रोसेस अब तक नहीं हुआ है, एडमिशन नहीं हुआ है हमारा, तो हम क्या करें, क्या रुके क्या नहीं रुके। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो डेट एक्सटेंड होने की जो बात है वो एक्सटेंड किस बेसिस, ये वो एक्सटेंड किस बेसिस पर कह रहे हैं कि पिछले साल जो है ना वो कोविड पैंडमिक की वजह से बहुत सारे लोगों के जो एडमिशन नहीं हुए या फिर उनका कोई भी प्रॉब्लम था डॉक्यूमेंट्स के इशू को लेकर, वो कॉलेज में जा नहीं सकते थे वगैरह, वो सब प्रॉब्लम थे, डॉक्यूमेंट्स उनके रेडी नहीं थे, इस वजह से 20 जनवरी तक फॉर्म अप्लाई हो रहे थे। मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट जोड़ दिया, आप यहाँ पर देख लेना। तो 20 जनवरी तक फॉर्म अप्लाई हो रहे थे पिछले साल कोविड पैंडमिक की वजह से। इस साल हो सकता है कि डेट बढ़ा दी जाए, अगर बढ़ाते हैं तो मैं आपको इन्फॉर्म तो कर दूंगा, लेकिन वो भी बढ़ाते हैं वो शाम के टाइम पे बढ़ाते हैं या फिर 7 बजे या फिर 6 बजे के बाद ही यहाँ पर डेट एक्सटेंड होती है तो मैं आपको बता दूंगा। आप मेरी वीडियो का वेट करना, अगर डेट बढ़ती है तो मैं आपको फ़ौरन इन्फॉर्म कर दूंगा। तो ये यहाँ पर अभी बात करेंगे कि जो जो लोग का एडमिशन नहीं हुआ है, तो एडमिशन नहीं हुआ है तो वो अप्लाई तो नहीं करेंगे, क्योंकि एडमिशन की यहाँ पर जो एडमिशन जिस इंस्टीट्यूट में आप करने वाले तो उस इंस्टीट्यूट को सिलेक्ट करना पड़ेगा आपको, फिर उसके बाद उसकी फ़ीस रिसिप्ट वगैरह तो वो सब आपको उस इंस्टीट्यूट की जमा करनी पड़ेगी। तो आपका एडमिशन होगा तो ही आप यहाँ पर ये अप्लाई करेंगे। तो आप अगर एडमिशन नहीं हुए तो रुक रुकेंगे। ये देखिए ऐसे जो स्टूडेंट है वो यहाँ पर उनके डॉक्यूमेंट्स वगैरह रेडी नहीं या फिर कुछ भी प्रॉब्लम की वजह से उनको ऐसा लग रहा है कि आज डेट बढ़ेंगी या फिर नहीं बढ़ेंगी, हमको क्या करना है, फाइनल सबमिट करना है या नहीं करना है। तो ये जो इश्यू होता है ना वो यहाँ पर आपको उसी यहाँ पर इसी दिन यहाँ पर समझ में आएगा, वो जब एक्सटेंड होंगी या फिर नहीं होंगी रात के वक्त आपको समझ में आएगा। लेकिन तब तक क्या करना है, तब तक आपको फाइनल सबमिट करना है या फिर नहीं करना है, इसके ऊपर यहाँ पर आप ज़रा अगर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह रेडी होंगे या फिर आपका इन्फॉर्मेशन वगैरह सब रेडी होंगी आपके पास और वो सोच रहे हैं कि डेट अगर एक्सटेंड होती है तो मैं रुकता हूँ फॉर्म अप्लाई करने के लिए, तो यहाँ पर आप गलत सोच रहे हैं, क्योंकि आपके पास यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वगैरह रेडी होंगे तो आप फ़ौरन ही इसको अप्लाई कर देंगे, अप्लाई करके यहाँ पर फाइनल सबमिट कर देंगे। ये सब आपके पास डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब रेडी होंगे। तो अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स वगैरह रेडी नहीं होंगे तो आपको तो ज़ाहिर सी बात है कि आपको तो रुकना ही पड़ेगा, ये जब एक्सटेंड होंगी तो एक्सटेंड का इंतज़ार करते हुए आपको रुकना ही पड़ेगा। इस वजह से जिनके भी एडमिशन नहीं हुए या फिर डॉक्यूमेंट्स वगैरह के प्रॉब्लम है वो यहाँ पर अगर होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि बहुत चांसेस है पिछले साल भी डेट एक्सटेंड हुई तो, तो इस साल भी चांसेस है कि डेट एक्सटेंड होंगी। ये कंफर्म नहीं है कि डेट एक्सटेंड होंगी या फिर नहीं होंगी। मैंने भी nsp scholarship के कस्टमर केयर से बात किया था तो उन्होंने भी मुझे बताया था कि ये कंफर्म नहीं है कि डेट एक्सटेंड होंगी या फिर नहीं होंगी, आपको उसी दिन जब ये एक्सटेंड होंगी तो पता चल जाएगा होंगी या फिर नहीं होंगी या फिर क्लोज हो जाएंगी। ये यहाँ पर कंफर्म कोई आपको नहीं बताएगा, लेकिन पिछले प्रीवियस ईयर के बेसिस पर यहाँ पर कह सकते हैं कि डेट एक्सटेंड आपकी हो सकती है। इसलिए आपके पास डॉक्यूमेंट्स वगैरह है तो आप अपनी सेफ्टी के लिए यहाँ पर अपना फॉर्म फाइनल सबमिट कर दीजिए। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, आपका एडमिशन नहीं हुआ है और या फिर आपने कोई भी आपका प्रॉब्लम है तो आपने क्या होल्ड करके रखना है, फिर आपके पास तो कोई इलाज नहीं है, इस वजह से आपको होल्ड करके रखना है फॉर्म को। और फिर उसके बाद आप अगर डेट एक्सटेंड होती है तो आपको यहाँ पर ये एक डेट एक्सटेंड होती है तो आपको फिर फाइनल सबमिट करना है। जब भी डेट एक्सटेंड होगी, जब तक आप करना चाहे, जब भी आपका एडमिशन वगैरह होगा सब प्रोसेस, तो तभी आपने यहाँ पर ये तो तभी आपने फाइनल सबमिट कर देना है। तो ये आज की इस वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी बहुत ज़रूरी थी कि डेट अगर एक्सटेंड होती है तो मैं आपको शाम को वीडियो बनाकर यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को एंड करते हैं।